सभी के सभी किले, दुर्ग, महल, इमारतें जिनका संबंध अपने आप में किसी ना किसी एक ऐसे रहस्य के साथ में जुड़ा होता है, वही रहस्य यहाँ पर भी है। नीचे की तरफ सारे का सारा मलबा गिरा हुआ है। ऐसा स्थान है जहाँ पर हजार स्तंभ है और दोस्तों वो स्थान कोई और नहीं, वो यही था जिसका नाम आज के समय में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आज मैं आपको दिल्ली के एक नए स्थान बिजाई_मंडल में लेकर आ गया हूं। दोस्तों बताया जाता है ये वाला स्थान चौदहवीं शताब्दी से आज तक छुपा हुआ था, लेकिन आज हम इस जगह के एक एक इतिहास के उन पन्नों को भी खोलेंगे और इस जगह के उन अवशेषों को आपके समक्ष पेश करेंगे जो बहुत ज़्यादा अभी तक अज्ञात बताया जाता है। ऐसा पता चलता है कि जो भारत के अंदर मोरक्को का एक यात्री जिसका नाम था Ibn_Battuta, जब उसने भारत की यात्रा की और अपने देश जब वापस पहुंचा तो उसने अपनी किताब में इस जगह का जिक्र किया था और उस जिक्र के बाद ही इस जगह को खोजना शुरू किया गया। आइए दोस्तों करते हैं हम अपनी आज की ये वाली वीडियो शुरू। दोस्तों सबसे पहली बात इस जगह की मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो पूरे का पूरा एरिया है, वर्तमान में यहाँ पर चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ टूट फूट और कुछ ही अवशेष दिखाई देंगे। आप लोग यहाँ पर जो पूरे का पूरा हिस्सा देख पा रहे हैं, बड़े बड़े पत्थरों के साथ में और चूना पत्थर की लिपाई के साथ में इसको बनाया गया था। और ऐसा बताया जाता है जो तुगलक शासनकाल के दूसरे शासक थे Muhammad_Bin_Tughlaq, तेरह सौ पच्चीस में जब वो बने तो इसी जगह पर थोड़ा बहुत कंस्ट्रक्शन हुआ था पहले से ही, और इसी स्थान को उन्होंने चुना अपना महल बनाने के लिए। ये काफ़ी विशाल एक गुंबट है और ये पूरी की पूरी जो गुंबट है ये एक अलग आकृति की है। पहले इसका नीचे वाला हिस्सा देख लीजिए आप लोग, कितने अच्छे तरीके से ये बनाया गया है। और इसी के साथ में आप जब इसके ऊपर वाले हिस्से को देखेंगे तो आप लोगों को ये ऑक्टागोनल, अष्टकोणीय और बिल्कुल ऊपर की तरफ बहुत विशाल गुंबद यहाँ पर आपको दिखाई देने वाला है। और ऐसा कहा जाता है हमारे आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया की टीम के द्वारा कि इस स्थान को जब पहली बार खोजा गया तो बड़ा मुश्किल था ये पता लगा पाना कि ये एग्जैक्ट तरीके से किस शासक से जुड़ा है। लेकिन जब यहाँ पर खुदाई हुई, कुछ दीवारों के कुछ ऐसे अवशेष मिले, कुछ ऐसे अभिलेख प्राप्त हुए यहाँ से, जिन अभिलेखों को समझने के बाद में ही आइडिया लगा कि इसका संबंध तुगलक शासनकाल से है। आइए मैं आपको इसका और बाहरी व्यू करवाना चाहता हूँ। और ये पूरे का पूरा जो बिजाई_मंडल है काफ़ी ज़्यादा मजबूती के साथ में बनाया गया था, जैसा कि आप इनके इन पत्थरों से आइडिया लगा सकते हैं। आप लोग सबसे पहले इस दीवार को देखिए, यहाँ पे इस दीवार पे सीढ़ी नुमा इसको बनाया गया है। यानी कि आपको मैं इसकी ना खासियत बताता हूँ। ये जो जगह है ये दिल्ली के मालवीय नगर में पड़ती है और ऐसा बताते हैं कि यहाँ पर ऑलरेडी ही पहले अरावली माउंटेन का कुछ पार्ट रहा होगा और ये एरिया पहले से ऊंचाई पे था, इसीलिए इस स्थान को चुना गया ताकि यहाँ से पूरे आसपास के शहर का दृश्य भी दिखाई दे सके। एक बार ऊपर चलेंगे और वहाँ जाकर हम इसका और बारीकी से देखेंगे क्या क्या हमें दिखाई देता है। दोस्तों ये वाली जो जगह है, बताया जाता है तुगलक शासनकाल के जो Muhammad_Bin_Tughlaq एक शासक सम्राट बने थे, वो इतने ज़्यादा प्रभावशाली नहीं बताए जाते हैं, परंतु इस जगह को उन्हीं के महल के नाम से जाना जाता है। और ये वो सीढ़ियाँ हैं जो हमें इसके ऊपर वाले हिस्से को देखने और दिखाने में मदद करेंगी। आप लोग यहाँ से थोड़ा विचित्र डिज़ाइन देखिए, ऊपर की तरफ देखिए किस प्रकार से ये पत्थर बाहर निकाले गए हैं और किस तरीके से इसको यहाँ पर बनाया गया था, पूरे का पूरा कंस्ट्रक्शन। ऊपर चलते हैं और ये इसका एक ऊपर जाने का रास्ता है और ये प्लेन आर्च बनाई गई है, ज़्यादा इसमें कलाकृति नहीं की गई है। ये इसकी चौड़ी चौड़ी दीवारें, इन दीवारों में जो आपको ये अलग अलग जगह होल दिखाई दे रहे होंगे, ये ये सारे के सारे उस कमरे के अंदर, उस कक्ष के अंदर वेंटिलेशन के लिए और रोशनी के लिए बनाए जाते थे, जो आज आपके सामने इस अवस्था में दिख रहे हैं। इधर का हिस्सा दिखाई एक बार ज़रा, ये सारे का सारा जो हिस्सा है ये घास फूस के अंदर है ये, तो आप इस जगह की वर्तमान अवस्था को समझ सकते हैं।
इस जगह से निकलना पड़ेगा। चारों तरफ का व्यू देख सकते हैं झाड़ियों में। यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर लगे हैं, ये देखिए दोस्तों, ये Bijay_Mandal का ये प्रमुख कक्ष हुआ करता था किसी समय। इसका पूरा पहले बाहरी व्यू देख लीजिए आप कंस्ट्रक्शन का। बताते हैं कि इसका जो ऊपर का हिस्सा है वो तो सारा टूट चुका है, आज इसके कुछ खंडर अवशेष जो बचे हैं वो यही है।
ऐसा बताया जाता है कि खिलजी शासनकाल के दौरान इसी स्थान पर पहले से ही एक दुर्ग हुआ करता था, लेकिन तेरह सौ पच्चीस के समय में Muhammad_Bin_Tughlaq ने इस जगह पर अपने हिसाब से अपना महल और एक मजबूत दुर्ग तैयार किया, ताकि मंगोलियों के द्वारा होने वाले आक्रमण को रोका जा सके और इसकी मजबूत दीवार उनके उस भयानक हमले को आसानी से झेल सके। और इस परिसर को कहा जाता है दीवाने आम, जहां पर बादशाह अपने सैनिकों के साथ में बैठा करते थे और एक सभा लगाया करते थे। बताते हैं नाइनटीन थर्टी फोर में यहां पर खुदाई का काम शुरू किया गया था और उस समय ना जाने कितने बेशकीमती सिक्के जवाहरात यहां से प्राप्त हुए थे। लेकिन आज भी ये स्थान अपने उस सुनहरे इतिहास को अपने अंदर दबाए हुआ है, जो हमारी और आपकी नजरों से काफी ज्यादा दूर है।
जब Ibn_Battuta अपनी उस किताब को लिखने के बाद में अपने देश वापस पहुंचा तो उसने बताया कि दिल्ली के अंदर एक ऐसा स्थान है जहां पर हजार स्तंभ हैं। और दोस्तों वो स्थान कोई और नहीं, वो यही था जिसका नाम आज के समय में Bijay_Mandal बताया जाता है। ऐसा बताते हैं कि जो राजा था, जो शासक था, जो बादशाह था, वो इसी स्थान पर ऊपर की तरफ बैठा करता था और यहीं से अपने सभी के सभी कामों को, प्रशासन को देखने के लिए सक्षम हो पाता था। एक बार मैं आपको उस ऊपर वाले कमरे का व्यू दिखाऊंगा किस तरीके से बना हुआ है वो। एक बार हम चलते हैं वहाँ पर, आइए मेरे साथ आप।
इसका ऊपर आने का ये रास्ता बनता है और इन दीवारों के ऊपर एक खासियत है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। किसी समय जब इनके सैनिक यहाँ पे तैनात रहते थे तो इस वाले हिस्से में उन लोगों की वो तोप के नाल या फिर गन पॉइंट इसी को बनाया करते थे। ये देखिए आप, इस प्रकार से पूरे का पूरा ये एक आला बना हुआ है। ये इसका वो Bijay_Mandal, दीवार पर देखिए कितना सुंदर पैटर्न बना रखा है। जहां पर आप लोगों को इसका बाहरी स्ट्रक्चर देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। काफी बड़े बड़े पत्थरों के साथ में ये आर्च बनाई गई थी यहाँ पर चौदहवीं शताब्दी के अंदर। और इसके जो अंदर का व्यू है वो आज कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। नीचे का रास्ता देखिए पहले आप, काफी उबड़ खाबड़ है।
यहाँ से यदि हम देखना शुरू करते हैं बड़े बड़े पत्थरों के साथ में किस प्रकार से इसको बनाया गया था, क्या पैटर्न था उनके पास में, क्या तकनीक थी, वो आज हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। चारों तरफ गेट है इसके अंदर आने का, एक ये सामने की तरफ है, एक ये रहा इधर, और इसी के बिल्कुल अपोजिट में इस प्रकार का गेट है। चलिए ऊपर ले चलता हूँ मैं आपको। ये ऊपर जाने की सीढ़ियां हैं इसकी, देखिए आप लोग। और काफी छोटी सीढ़ियां यहाँ बनाई गई थी, हमारे समक्ष ऐसा प्रतीत हो रही है ये। और इस Bijay_Mandal से पूरी तरफ का एरिया आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर काफी ज्यादा बस्ती बस गई है, चारों तरफ ग्रीनरी, सामने की तरफ कुछ अवशेष, और देखिए नीचे जाने का रास्ता ऐसा दिखाई देता है यहाँ से।
घूमते घूमते हम लोग एक ऐसे कक्ष में आ पहुंचे हैं जिसे कहा जाता था किसी समय की मस्जिद। ऐसा बताया जाता है कि जो हसन ताहिर नाम के एक सूफी संत हुआ करते थे, उन्हीं के नाम की ये वाली जो मस्जिद है और ये वाला जो प्रांगण है वो आज के समय में जाना जाता है। लेकिन इसकी जो हालत है वो आप लोगों की बिल्कुल आंखों के सामने है। नीचे की तरफ सारे का सारा मलबा गिरा हुआ है। इधर की आप दीवारों को यदि देखेंगे तो दीवारों को और इनके पत्थरों को देखकर आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि काफ़ी मजबूती के साथ ये अपने समय बनाए गए थे और बिना किसी लकड़ी के, बिना किसी लोहे के लेंटर सपोर्ट के भी इनके ऊपर किसी समय पूरी की पूरी छत बनी हुई थी, जो उस समय की एक मजबूत और एक ऐसी वास्तुकला को दिखाता है जो आज के समय में बनाना और होना असंभव है। इसी के साथ में यदि हम बाहरी व्यू की बात करते हैं तो वहां पर कुछ लोगों की कब्र है, वो मैं आपको दिखाता हूं, आइए मेरे साथ आप। इस वाले हिस्से में बताया जाता है ये कुछ लोगों को यहाँ पर दफन किया गया है जो उन संत से संबंधित थे, उनके अनुयायी थे। यहाँ पर भी लोग नमाज अदा करते हैं। और इसी के साथ में इस मस्जिद का बाहरी व्यू आप लोग देखिए, ये पूरे के पूरे अच्छे भारी पत्थरों के साथ में बनी हुई और हमारे समक्ष आज पेश हो रही है। तो दोस्तों, हर बार की तरह आज फिर हमने आप लोगों के लिए एक ऐसी वीडियो पेश की जो आपकी नज़रों से काफ़ी दूर थी। नया कंटेंट, नई वीडियो, नई जगह, अगली बार बहुत जल्दी। जय हिंद।